मुझजफर नगर की एक अदालत ने आचार सहिंता उलंगन के मामले में सुनवाई करते हुए भाजपा नेता वैपूर विधायक उमेश मलिक को राहत दे दिये कौर्ट ने पूर विधायक को साक्षिय के आभाओं में बरी कर दिया है जबकि मुकदमे के एक सहय आरोपी पहले ही अपना गुना कबूल कर मामले में तीन सो रुपे का जुरुमाना भुगत चुके हैं 2012 का एक मुकदमा था मकान पे कोई वहाँ पे उस समय सपा की सरकार थी तो फरजी रूप से चपा उप लगवाया था 188 में वो मुकदमा समाप्त हुआ है आज उसमें बरी हुआ है और हमारे एड़ोकेट थे शांबीर जी पिजिंदर जी या पिश्पिंदर जी सारे मिलके म तेरे भाईजी उन्हें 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 बरी हो गए है इसमें मैं था और एक दूसरे एक होड़ थे दोई लोग थे दोनों के दूने बरी हो गए है अब मुकदमा वगरा यह बताएंगे बताओ जी यह पांच फरवरी 2012 की थी चुनाव चला था हमारा ओफिस था विदाए पकड़ा गया कोट नो वो सारी चीज जुक्ती माननी क्योंकि जो एविडाइन्स आई वो सारी अभियोजन साभीत नहीं कर पाया इसमें दो मुल्ट लोग थे मलिक साब थे और एक जो मकान मालिक थे सत्पाल सिंग वे भी थे यह सापूर का था मौला सैनियान का दोजार ब कि यह तिनो दालाओं में हमें दोस्मुक्त कर दिया क्योंकि वियोजन कोई अपना वो साक्षे साभीत करने में ऐसा पल रहा है